Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, ये देखिए आज आपके लिए कितनी सुंदर वुलन booty का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, ये इसके साइड पार्ट है, ये देखिए साइड पार्ट है, ये इसका सोल, ये इसका बैक पार्ट, ये देखिए ये इसका फ्रंट पार्ट। ये देखिए बहुत सुंदर लगने वाली और बहुत आसानी से बनने वाली ये वुलन booty का डिज़ाइन है। बहुत आसानी से बनाएंगे इसे। मैंने इसे दो कलर में बनाया है। ये देखिए मैंने ग्रीन और वाइट कलर लिया है। अगर आपने कोई और कलर लेना है तो ले सकते हैं, अपनी मनपसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं फ्रेंड्स, कोई भी कलर जो आपका मनपसंद कलर हो, दो कलर ले लें। ये देखिए मैंने वाइट और ग्रीन लिया है। इसको बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी, ये देखिए अगर इसको आपने वायर वाली जो सिलाई होती है उसे लेना है वो भी ले सकते हैं। और ये देखिए ये मैंने गला बनाने वाली वी गला बनाते हैं इससे, ये वाली दोनों साइड से, ये देखिए ये वाली सिलाइयाँ भी ली है। आगे आगे बताती जाऊँगी जैसे जैसे बनेगा। काटने के लिए मैंने सीज़र लिया है। इसको सिलने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी इसे हमने सिला नहीं है, कहीं भी सिलने की ज़रूरत नहीं पड़ी है फ्रेंड्स। ये ऐसे ही बना है, सिलाइयों से ही बना पूरा, कहीं भी सिलने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पूरा आपको डिटेल में बताती जाऊंगी कैसे कैसे इसे बनाया। आप मेरे साथ साथ बनाएंगे तो बिल्कुल आसानी से बनेगा। ये मैंने चार और पाँच नंबर के साइज़ के लिए बनाया है, जिसके चार और पाँच नंबर का साइज़ का पाँव है उसके लिए बनाया है। वो तो इसी इन्हीं फंदों से बनाएंगे, जैसे जैसे मैं बनाऊंगी आप वैसे वैसे ही बनाते जाना। यहाँ पे मैंने ट्वेंटी फंदे लिए हैं, ट्वेंटी फंदे लिए हैं। यहाँ से स्टार्ट करना हमने, यहाँ से फिर ऐसे बनाते हुए जाना है, आगे आगे बनाते हुए जाएंगे। फिर कैसे इसका ये देखिए पंजा बनाया है, ये कैसे बनाना है मैं पूरा आपको बताती जाऊंगी कैसे कैसे बनेगा, कैसे इसका सोल बना है। जैसे जैसे बनाओगे पता चलता जाएगा। ये मैंने चार और पाँच नंबर के लिए बनाया तो मैंने ट्वेंटी फंदे लिए हैं। अगर आपने जैसे चार और पाँच, छः और सात के लिए बनाना है तो ट्वेंटी फोर फंदे, फोर फोर फंदे आप बढ़ाते जाएं। जैसे जैसे साइज़ को बड़े करते जाना है फोर फोर फंदे बढ़ाते जाएंगे, फोर फोर फंदे बढ़ाते जाएंगे तो आपका साइज़ का फ़र्क आता जाएगा। और यहाँ पे भी फ़र्क पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे जो मैंने, ये देखिए यहाँ पे जो, ये देखिए मैंने पट्टी बनाई हुई है, सीधी सीधी दोनों तरफ से सीधी सीधी आएगी ये पट्टी में। यहाँ तक मैंने सिक्सटीन लाइनें बनाई हैं। अगर आपने बड़े साइज़ में बनानी है तो दो चार रो ये लाइनें और बना लें, अपने पाँव में डाल के देख लेंगे तब भी आपको पता चल जाएगा कि कैसे बनी हुई है, कितना यहाँ पे कितनी लाइनें हमें चाहिए। मैंने सिक्सटीन लाइनों के बाद यहाँ पे इसे बंद किया। तो चलो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ से ट्वेंटी फंदे डालेंगे, बॉर्डर के ट्वेंटी फंदे डालेंगे। तो पहले यहाँ से बनाना स्टार्ट करते हैं। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे आपको पता चलता जाएगा, इन चीज़ों की आगे आगे ज़रूरत पड़ेगी, अभी नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैंने ट्वेंटी फंदे डाले हैं। ट्वेंटी फंदे डाल के हम यहाँ से बॉर्डर्स बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले पहला फंदा सीधा, ये स्टिच। अब यहाँ से शुरू करेंगे। ये स्टिच मैंने सीधा बना लिया, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, ऐसे ही पूरी रो कंप्लीट करनी है। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बनाते हुए, एक सीधा बनाते जाएं, एक उल्टा बनाते जाएं, एक फंदा, लास्ट वाला फंदा सीधा आएगा। ये देखिए यहाँ पे हमारी फर्स्ट रो एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, ऐसे बनाते हुए पूरी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब सेकंड रो, सेकंड रो में क्या करेंगे, पहला फंदा तो हम स्किप कर लेंगे। ये देखिए पहला फंदा स्किप कर लेंगे। अब यहाँ पे ये देखिए पहला फंदा उल्टा आ रहा है, इसे उल्टा बनाएंगे, उल्टा बनाएंगे। नहीं फ्रेंड्स, पहला फंदा हमने स्किप किया, ये सीधा आ रहा है, इधर से सीधा दिख रहा है, इसे हम बिना बुना ले लेंगे। अगला फंदा उल्टा नज़र आ रहा है, इसे हम उल्टा बना लेंगे। जो फंदे उल्टे नज़र आएंगे उन्हें हम उल्टा बनाते जाएंगे। जो सीधे फंदे, ये देखिए सीधा नज़र आ रहा है ना, तो इसे ऐसे ही निकाल लेंगे बिना बुने। उल्टे बनाते जाएंगे, सीधे बिना बुने निकालते जाएंगे, उल्टा बनाते जाएंगे, सीधा बिना बुना निकालते जाएंगे। पूरी रो में ऐसे ही करना है, सीधा बिना बुना निकाल लेंगे, उल्टा फंदा उल्टा बना लेंगे, सीधा बिना बुना निकाल लेंगे, उल्टा उल्टा बना लेंगे। ऐसे ही करना है। सेकंड रो हमारी ऐसे ही चलेगी। उल्टा फंदा हम बनाते जाएंगे, सीधे फंदे को बिना बुना निकालते जाएंगे, लास्ट वाला है स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये दो रो बना, जैसे हमने ये फर्स्ट रो में एक सीधा एक उल्टा बनाया, पूरी रो कंप्लीट की। सेकंड रो में हमने जो उल्टे फंदे थे वो उल्टे बनाए, जो सीधे फंदे थे उन्हें हमने बिना बुना ही ले गए।
ऐसे ही करते हुए आठ रो कंप्लीट करनी है। दो तो मैंने बना ली, सिक्स रो और बना के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एट रो बना के हमने कंप्लीट कर ली बॉर्डर की। अब क्या करेंगे, अब हम दूसरा कलर ऐड करेंगे। आपने जो भी कलर लगाया आप वो वाला दूसरा कलर ऐड कर लें। मैंने वाइट कलर लगाया तो मैं वाइट कलर लगा रही हूँ। यहाँ पे अच्छी तरह से गांठ लगा के इसको पक्का कर लेंगे पहले। ये देखिए पक्का कर लेंगे। ये देखिए दूसरा कलर बॉर्डर के बाद वाइट कलर लगाया मैंने, तो वाइट कलर लगा ली हूँ। यहाँ पे पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे। ये देखिए पहला फंदा हम सीधा बना लेंगे। फिर इन दो फंदे, ये देखिए दो फंदे, दो फंदों के बीच में से यहाँ से निकालना है आपने। दो फंदों के बीच में यहाँ से एक लंबा सा फंदा निकालेंगे। यहाँ से दो फंदों के बीच में से लंबा सा फंदा निकालेंगे। ये देखिए लंबा सा फंदा निकालेंगे, एक फिर बल से फंदा बना लेंगे। फिर इन दोनों फंदों को एक साथ लेके दो का एक कर देंगे। हमारे दो फंदों से तीन फंदे बन गए। ये देखिए तीन फंदे बन गए। ये देखिए ये दो फंदे हैं, इनके यहाँ से बीच में से निकालेंगे, ऐसे निकालेंगे। फिर एक इस धागे को भी साथ लेके चलेंगे, फिर बल से एक फंदा बना लेंगे। ये देखिए बल से एक फंदा बना लेंगे। फिर इन दोनों फंदों को एक साथ लेके सीधा बनाएंगे तो हमारे दो के तीन फंदे बन गए। पूरी रो हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है। दोनों फंदों के बीच में से निकालेंगे, एक बल से फंदा बना लेंगे, फिर इन दोनों फंदों का एक फंदा बना लेंगे। फिर इन दोनों फंदों के बीच में से ऐसे फंदा निकालेंगे, एक बल से फंदा बना लेंगे, फिर इन दोनों फंदों को इकट्ठा लेके दो का एक कर लेंगे। दोनों के बीच में से ऐसे निकाल लेंगे लंबा सा फंदा, एक बल से फंदा बना लेंगे, फिर इन दोनों को एक साथ बना के दो का एक कर लेंगे। ऐसे ही दो दो फंदों के हमारे तीन तीन फंदे बनते जाएंगे। पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करनी है हमें। यहाँ से आप फंदों से साइड साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं। मैंने बीस लिए हैं। अगर आपने बड़े साइज़ में, जितने बड़े साइज़ में बनाते जाएंगे, चार चार फंदे आप बढ़ाते जाएंगे। लास्ट वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे। डिज़ाइन की फर्स्ट रो बना ली। सेकंड रो में क्या करेंगे, पहला फंदा तो स्किप कर लेंगे, फिर जो फंदे का बल दिया था, हमने सेंटर में बल लिया था, उसे हम ऊपर से ऐसे क्रॉस करके इस सिलाई पे ले आएंगे। फिर इन दोनों फंदों को उल्टा बनाते हुए दो का एक कर लेंगे। तो हमारे जो तीन फंदे थे फिर से हमारे दो के दो फंदे बन गए। ये देखिए, ये बल वाला फंदा, इसे हम ऊपर से क्रॉस करके ऐसे इस सिलाई पे ले आएंगे। फिर इन दोनों फंदों का उल्टा बनाते हुए एक फंदा बना लेंगे, तो हमारे दो दो फंदे बनते जाएंगे। जितने हमने डाले थे बीस फंदे, तो हमारे पास बीस ही बन जाएंगे। जब हम ऐसे दो का एक करते जाएंगे, बल वाला फंदा, ये बल वाला फंदा इस सिलाई पे ले लेंगे और इन दो फंदों का एक फंदा बनाते जाएंगे उल्टा बनाते हुए, तो हमारे बीस फंदों के बीस फंदे ही बन जाएंगे। ना कोई फंदा घटेगा ना बढ़ेगा। पूरी रो में ऐसे ही करना है। बाल वाला फंदा हमें ऊपर से निकालते हुए ले जाना है इस सिलाई पे और इन दोनों फंदों का उल्टा बनाते हुए दो का एक करते जाना है। स्टिच तो हमें उल्टा ही बनाना है। ये हमारी डिज़ाइन की सेकंड रो भी कंप्लीट हो गई। अब थर्ड रो क्या करेंगे, थर्ड रो हम पूरी सीधी सीधी बनाएंगे और फोर्थ रो पूरी उल्टी उल्टी बनाएंगे। ये थर्ड रो है तो इसे पूरा सीधा सीधा बना लेते हैं। पूरा सीधा सीधा बना लिया और फोर्थ रो पूरे फंदे पूरे फंदे उल्टा उल्टा बना लेते हैं। ये देखिए वाइट कलर से फोर रो का डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हुआ। अब यही डिज़ाइन हम ग्रीन कलर में बनाएंगे। पहला फंदा सीधा बना लेंगे हरे रंग से, इस धागे को थोड़ा खींच लेंगे। फिर इन दोनों फंदों के बीच में से, जैसे हमने पहले बनाया था, दोनों फंदों के बीच में से एक लंबा सा फंदा निकालेंगे। फिर एक फंदा हम बल से बना लेंगे। फिर इन दोनों फंदों को पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे तो हमारे दो के तीन फंदे बनते जाएंगे। फिर से बीच में से निकाल लेंगे, एक फंदा बल से बना लेंगे, पीछे से दो का एक कर लेंगे। पूरी रो हमें ऐसे ही बनाते जाना है। बीच में से फंदा निकाल लेंगे, बल लेंगे, दो का एक करेंगे, दोनों के बीच में से निकाल लेंगे, बल लेंगे, दो का एक करेंगे, दोनों के बीच में से निकाल लेंगे, ऐसे बल लेंगे, फिर पूरी रो में ऐसे ही करते जाना। फर्स्ट रो में डिज़ाइन की फर्स्ट रो में ऐसे करते जाना है। दोनों फंदों के बीच में से आपने लंबा सा फंदा निकालना है, एक फंदा आपने बल से बना लेना है। फिर पीछे की तरफ से ये देखिए बल से बना लिया, ये देखिए दोनों फंदों को एक साथ लेके पीछे की तरफ से फिर दो का एक कर लेना है। तो हमारे तीन तीन फंदे बनते जाएंगे। एज स्टिच तो हमें सीधा ही लेना है। उल्टी रो में डिज़ाइन की सेकंड रो में जो एज स्टिच है उसे हमें बिना बुना निकाल लेना है। जो बल वाला फंदा उसे हमने इस तरफ ले लेना इस सिलाई पे, और दो फंदों को एक करते जाना है। तो हमारे फंदे ट्वेंटी फंदों के ट्वेंटी फंदे ही बनते जाएंगे। थर्ड रो हमें पूरी सीधी सीधी बनानी है, फोर्थ रो हमें पूरी उल्टी उल्टी बनानी है। फोर रो का डिज़ाइन ऐसे ही बनता जाएगा। इस डिज़ाइन को फ्रेंड्स आप बच्चों के स्वेटर पे किसी पे भी डाल सकते हैं। मैंने और भी बहुत सारे डिज़ाइन बताए हुए हैं, आप देखा करो। हमारे पास बीस फंदे थे तो बीस फंदे ही बन गए हमारे पास। अब फिर से एक रो सीधी, पूरे सीधे सीधे फंदे बनाएंगे, एक रो पूरे उल्टे उल्टे फंदे बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, दो बार डिज़ाइन बना के बता दिया आपको। जब आप फोर रो कंप्लीट करेंगे एक एक रंग की, तो यहाँ पे ये देखिए साइड पे आपकी दो दो चेन बनती जाएंगी, एक एक कलर की दो दो चेन बनती जाएगी। ऐसे ही करते हुए हमें ये सात बार डिज़ाइन बनाना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, चार बार हमारा वाइट कलर का डिज़ाइन आएगा, तीन बार हमारा ग्रीन कलर का डिज़ाइन आएगा। आपने जो भी कलर ऐड किए होंगे उस हिसाब से आपने वो वो कलर देख लें। सात बार इस डिज़ाइन को बना के पहले ऐसे ही ऐसे ही बना के फोर फोर रो का डिज़ाइन बनाते जाएं। सात बार इसे बना के कंप्लीट कर लेते हैं पहले इस डिज़ाइन को। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सात बार डिज़ाइन बना के कंप्लीट कर लिया है। चार बार मैंने वाइट कलर से बनाया, तीन बार मैंने ग्रीन कलर से बनाया। अब क्या करेंगे, वाइट कलर मैंने कट कर दिया। अब क्या करेंगे, अब हम ग्रीन कलर से आगे से इसका पंजा बनाएंगे। ये देखिए, ये पंजा बनाएंगे। इसका कैसे बनाएंगे, पहले हम पूरे फंदे हम सीधे सीधे बनाते जाएंगे, इस धागे को साथ लेके चलेंगे पीछे से वाइट कलर को।
पूरी रो हमने सीधी सीधी बना के कंप्लीट कर ली। एक रो हम पूरी उल्टा उल्टा बना के यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। दो रो कंप्लीट कर ली, एक सीधी सीधी, एक उल्टी उल्टी। अब क्या करेंगे, हम दोनों साइड से फंदे इसके घटाएंगे इसको शेप में लाने के लिए। तो पहला फंदा ये देखिए स्किप कर लेंगे। अब इस फंदे को पहले दोनों को सीधा करेंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारी ऐसी चेन आती जाए। बीच वाले फंदे सीधे बनाते जाएंगे, लास्ट वाले तीन फंदे रहने तक सीधे सीधे बनाते जाएंगे। फंदे हमें सीधी रो में घटाने हैं, उल्टी रो साफ उल्टी उल्टी बनानी है। सीधी रो में ही दोनों साइड से हमें फंदे घटाने हैं। ये देखिए तीन फंदे रह गए। आगे की तरफ से दो का एक करेंगे तो हमारी यहाँ पे भी ऐसे चेन बनती जाएगी। तो लास्ट वाला फंदा सीधा, उल्टी रो सारी उल्टी उल्टी बनानी है। सीधी रो में ही दोनों साइड से फंदे घटाने हैं, उल्टी रो हमें उल्टा उल्टा फंदा बना के ही कंप्लीट करनी है। हमारे पास बीस फंदे थे, जब तक हमारे पास दस फंदे ना रह जाए तब तक हमें ऐसे ही घटाते जाना है दोनों साइड से एक एक फंदा सीधी सिलाई में, उल्टी सिलाई साफ उल्टी बनाएंगे। बड़े साइज़ में बनाएंगे तो आप घटा चौबीस फंदे रखे होंगे तो ऊपर बारह फंदे रखेंगे। फिर से पहला फंदा स्किप कर लिया, इन दोनों फंदों को निकाल के सीधा करेंगे, फिर पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे तो हमारी यहाँ पे बड़ी अच्छी चेन बनती जाएगी। ये देखिए बड़ी अच्छी चेन बनती जाएगी। ये देखिए ऐसे चेन आती जाएगी दोनों साइड पे, सीधी रो में दोनों साइड पे ऐसे ही घटाने हैं, उल्टी रो साफ उल्टी बनानी है। दोनों साइड से एक एक फंदा ऐसे घटता जाएगा। एक रो में दो फंदे घटेंगे, एक इधर से घटेगा एक इधर से घटेगा। उल्टी रो साफ उल्टी बनानी है। तो ऐसे ही घटाते हुए हमें यहाँ तक जब तक दस फंदे ना रह जाए तब तक ऐसे ही घटा के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दोनों साइड से फंदे फंदे घटा लिए, यहाँ हमारे पास दस फंदे बच गए। अब क्या करेंगे, अब हमने उल्टी रो से इधर आ गए, अब हमारी सीधी रो जैसे हमने घटाए हैं वैसे ही हमने बढ़ाने हैं। ये देखिए हमारी इधर चेन आ गई, एक, दो, तीन, चार। ऐसे ही इधर इधर से हमने चेन से फंदे उठाते जाना है। जहाँ यहाँ पे हमने घटाए वहाँ वहाँ से हमने फंदे उठाते जाना है। ये देखिए, पहला फंदा हम इस चेन से उठाएंगे, पहली वाली चेन से उठाएंगे। ऐसे फंदा एक उठा लिया, फिर बाकी फंदे हम सीधे बनाते जाएंगे। ये दस फंदे सीधे बना लेंगे, दस फंदे सीधे बना लिए। फिर एक इधर वाली चेन, ये देखिए ये वाली चेन यहाँ से उठाएंगे एक फंदा। सीधी रो में ही हमने घटाए थे, सीधी रो में ही हम बढ़ाएंगे, उल्टी रो साफ उल्टी बनाएंगे, उल्टी रो में कुछ भी नहीं करेंगे फ्रेंड्स। उल्टी रो में ऐसे ही बनाते जाएंगे उल्टा उल्टा। सीधी रो में दोनों साइड से एक एक फंदा यहाँ यहाँ पे हमने घटाया वहाँ वहाँ से उठाते जाना है, ठीक है ना। बिल्कुल इजी है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें। उल्टी रो साफ उल्टी, ये देखिए एंड तक उल्टा बनाया, फिर ऐसे करेंगे। फिर अब नेक्स्ट वाली चेन यहाँ से यहाँ से उठाएंगे, ऐसे यहाँ से उठाएंगे, फिर बाकी सीधे सीधे बनाते जाएंगे। जब दूसरी साइड जाएंगे एक फंदा उधर से, सीधी रो में एक फंदा उधर से उठा लेंगे। पूरे फंदे सीधे बना के एक फंदा हम इस वाली चेन से, एक उधर वाली चेन से उठाते जाएंगे सीधी रो में, एक इधर वाली चेन से। उल्टी रो साफ उल्टी बनानी है। तो ऐसे ही करते हुए हमें यहाँ तक दोनों साइड से यहाँ तक फंदे बढ़ा लेते हैं। हमारे यहाँ पे ट्वेंटी फंदे ही पूरे कंप्लीट होने चाहिए, क्योंकि ट्वेंटी फंदे थे तो ट्वेंटी से टेन तक आए, टेन से फिर ट्वेंटी तक आ जाएंगे। दोनों साइड से एक एक फंदा उठाते जाएंगे तो ट्वेंटी फंदे तक बना लेते हैं पहले। देखिए फ्रेंड्स, हमने पूरा पंजा बना के कंप्लीट कर लिया। ये देखिए, ये इसकी बैक साइड, ये इसकी फ्रंट साइड, पंजा बना के कंप्लीट कर लिया। अब क्या करेंगे, जैसे हमने यहाँ से फंदे सीधी रो में उठाते गए और उल्टी रो साफ उल्टी बनाते गए, अब आगे भी हमें ऐसे ही करना है। ये देखिए बिल्कुल साफ नज़र आ रही हैं दो दो चेन, हमें यहाँ एक एक चेन से फंदा उठाना है। यहाँ से दो यहाँ से बन गए, दो यहाँ से बन गए, दो यहाँ से बन गए, ऐसे करते हुए हमें यहाँ तक फंदे उठाने हैं। यहाँ तक सीधी सीधी रो में ही फंदे उठाने हैं। जैसे हम ये देखिए अब हम फर्स्ट रो बना रहे हैं इसकी, तो फर्स्ट रो में यहाँ से फंदा उठाएंगे। ये देखिए इस चेन से उठाएंगे, ऐसे इस चेन से फंदा उठाएंगे, फिर आगे हम सीधा बनाते जाएंगे। यहाँ पे अगर आपको टाइट लगे तो आप जो मैंने बोला था गले वाली सिलाई वो यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं टाइट लग रहा तो फ्रेंड्स इन्हीं सिलाई पे भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं।
सीधी रो में दोनों साइड से एक एक चेन उठाएँगे, फंदा बढ़ाएँगे। उल्टी रो हमें साफ उल्टी जैसे हम पहले बना रहे थे वैसे ही बनाते जाना है। तो यहाँ तक हमने डिज़ाइन बनाया, बॉर्डर को छोड़ के यहाँ तक डिज़ाइन बनाया, वहाँ तक ऐसे ही उठाते हुए, ये देखिए अब इधर दो चेन है तो पहली वाली चेन यहाँ से एक चेन को ऐसे उठाएँगे, यहाँ पे एक फंदा बढ़ गया। सीधी रो में भी उल्टी रो तो हमें साफ उल्टी ही बनानी है। ऐसे ही बनाते हुए हमें यहाँ तक पहले यहाँ तक, ये देखिए डिज़ाइन तक साफ पता चल रहा है ना, एक एक चेन का, ग्रीन में भी दो चेन है, वाइट में भी दो चेन है। यहाँ से फंदे सीधी रो में उठाते जाएंगे, उल्टी रो साफ उल्टी बनाते जाएंगे। यहाँ तक पहले पूरे बॉर्डर को छोड़ के यहाँ तक पहले पूरा फंदे उठा के यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आपको बनाते समय टाइट लगे तो आप गले वाली सिलाई उनको भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ तक पहले बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पूरे डिज़ाइन तक दोनों साइड से फंदे मैंने बढ़ा लिए जितने बढ़ाने थे, बॉर्डर हमने छोड़ दिया। अब क्या करेंगे आगे हम, ये देखिए आगे हम क्या करेंगे, यहाँ पे पांच फंदे सीधी रो में सारे फंदे हम सीधे ही बनाएंगे। पहला फंदा बिना बुने ही निकालना है हमेशा, क्योंकि चेन साइड पे बनती जाएगी। पूरी रो सीधी सीधी बनाएंगे, पूरी रो को सीधा सीधा बनाएंगे। अब हमें यहाँ के दोनों साइड से स्टार्टिंग के जो पांच फंदे हैं उन्हें दोनों साइड से सीधा सीधा ही बनाना है। बीच के फंदे बाकी उल्टे बनाएंगे, जो पांच फंदे हैं उन्हें हम सीधा सीधा ही बनाएंगे। तो ये पहले यहाँ तक पहले पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। सीधी रो हमने पूरी सीधी सीधी बना ली। अब क्या करेंगे, पहला फंदा ये देखिए जैसे उल्टा बनाते हैं ऐसे निकालना है हमें, धागा आगे कर लेना है। फिर चार फंदे यहाँ पे ये देखिए, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे सीधे, ये देखिए दोनों साइड से ये सीधे ही आएंगे। चार फंदे सीधे, एक और पांच। ये देखिए एक फंदा तो हमने ये चेन आती जाएगी और ये पांच फंदे ये हमें दोनों साइड से सीधे ही बनाने हैं, चाहे उल्टी रो हो चाहे सीधी रो हो, हमें ये सीधे सीधे ही बनाने हैं। बाकी फंदे उधर वाले छः फंदे रहने तक ये सारे फंदे हम उल्टा बनाएंगे। बाकी सारे फंदे उल्टा उल्टा बनाते जाएंगे उल्टी रो में, मगर साइडों के दोनों साइड के छः छः फंदे उन्हें हमें सीधा ही रखना है ताकि हमारा बॉर्डर बनता जाए, पट्टी जैसा बॉर्डर बनता जाए।
यहाँ पे आप गले वाली सिलाई का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने नहीं किया। थोड़ा टाइट लगेगा मगर परेशानी कोई नहीं आएगी, आराम से बनता है। दो, चार, छः, एक फंदा और उल्टा बना लेते हैं। बाकी छः फंदे इन्हें हम सीधा सीधा बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर से टर्न करेंगे, फिर से उल्टा, उल्टे की तरह निकालना है, फिर धागा आगे करना है, फिर बाकी फंदे सारी रो सीधी सीधी, सीधी रो तो हमें पूरी सीधी सीधी ही बनानी है। उल्टी रो में ये साइड वाले छः फंदे सीधे रखने हैं, बाकी रो उल्टी उल्टी बनानी है। तो आपने पहला फंदा जैसे उल्टा निकालते हैं वैसे निकालना है, धागा आगे करके फिर उन्हें सीधा बनाना है, ताकि यहाँ पे हमारी चेन जैसी बनती जाए। चेन बनती जाएगी तो बड़ा सुंदर बॉर्डर आएगा। तो इस रो को भी पूरा सीधा सीधा बनाना है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना। सीधी रो सीधी सीधी पूरी बनेगी, उल्टी रो में साइडों के पांच फंदे जो है, ये देखिए पहला फंदा तो हम उल्टे की तरह निकाल के धागा आगे करके फिर पांच फंदे सीधे बनाएंगे, बाकी फंदे उल्टे, फिर इधर से भी पांच फंदे वैसे ही, ये देखिए इधर के भी, ताकि हमारा बॉर्डर बनता जाए। ये देखिए बॉर्डर जैसा आता जाए, ऐसे बनाना है। सीधी रो पूरी सीधी, उल्टी रो में बाकी फंदे उल्टे आएंगे, ये वाले फंदे सीधे ही आएंगे दोनों तरफ से, सीधी रो में भी उल्टी रो में भी। तो ऐसे ही बनाते हुए यहाँ पे हमें सिक्सटीन, सोलह, ये देखिए सोलह लाइनें बनानी है, ऐसी ऐसी सोलह लाइनें बना के यहाँ तक पहले कंप्लीट करना है। तो ऐसा कंप्लीट कर लेते हैं सोलह लाइनें बना के। देखिए फ्रेंड्स पूरा बना लिया मैंने, सिक्सटीन लाइनें आ गई हमारी यहाँ पे। अब क्या करेंगे, इन फंदों को डिवाइड करेंगे। यहाँ पे इसके इक्कीस फंदे इधर करेंगे, हमारे पास फोर्टी टू फंदे इधर करें, फोर्टी टू फंदे यहाँ पे हमारे पास फोर्टी एट फंदे हैं, फोर्टी एट फंदे हैं। यहाँ पे ट्वेंटी वन इधर करेंगे, ट्वेंटी वन इधर करेंगे, छः फंदे हम सेंटर में घटाएंगे। तो कैसे, पहले इधर ट्वेंटी वन फंदे कर लेते हैं, जैसे मैंने बताया था उल्टे की तरह निकालना, धागा आगे करना, फिर पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच, धागा अपनी तरफ करके इक्कीस फंदे पूरे करने हैं। छः फंदे हमारे ये वाले बन गए, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस। इक्कीस फंदे हमारे इधर आ गए। इक्कीस फंदे ही हम इधर करेंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, एक, इक्कीस। ये छः फंदे हैं। छः फंदे हम घटाएंगे। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे दो का एक कर लेंगे। ये देखिए उल्टा बनाते हुए दो का एक कर लेंगे। यहीं से हमें टर्न कर जाना, आगे नहीं बढ़ना है फ्रेंड्स, यहीं से टर्न कर जाना है। और उल्टी रो में घटा लिया है, अब सीधी रो हम ऐसे ही सीधे सीधे बनाएंगे। सीधी रो में सारे फंदे सीधे सीधे, उल्टी रो में फिर वैसा ही करेंगे। छः फंदे पहले सीधे बनाएंगे, बाकी के उल्टे उल्टे टर्न करेंगे। पहला फंदा उल्टे की तरह निकालना है, धागा आगे करना है। पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे सीधे, फिर से उल्टा उल्टा, दो। अब वहाँ पे हमने एक बार घटाया था, आगे हमें पता चल जाएगा, डिवाइड किया था यहाँ से, वहाँ तक ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाते जाना है। ये देखिए यहाँ से फिर एक फंदा इधर से लेंगे, एक फंदा इधर से लेंगे, दो का एक करेंगे, फिर यहीं से टर्न करेंगे। ऐसे ही करते हुए हमारे जो छः फंदे थे उन्हें ऐसे ही घटाना है। सीधी रो में हमें सीधा सीधा बनाते जाना। ये देखिए सीधा सीधा बनाते जाना, सीधी रो में नहीं घटाएंगे फ्रेंड्स, उल्टी रो में एक फंदा इधर का लेंगे, एक इधर का लेंगे, तो यहाँ से हमारे छः फंदे कुल जो ज़्यादा थे, इक्कीस इधर इक्कीस इधर, छः फंदे जो इधर सेंटर में थे उन्हें हमें ऐसे ही घटाते जाना है। उल्टी रो में यहाँ पे दो का एक करते जाएंगे और सीधी साइड से पूरी रो हमें सीधा सीधा बनानी है। तो पहले ऐसे ही करते हुए हम ये छः फंदे घटा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारा लास्ट वाला फंदा है, इसे हम घटा रहे हैं। ये देखिए लास्ट वाला फंदा है, इसे घटा दिया। अब क्या करेंगे, इसे हम घटा के ऐसे फोल्ड कर देंगे, ऐसे इस साइड पे, ये देखिए ऐसे।
एक सिलाई एक्स्ट्रा ले लेंगे, जो हमने घटाया उसे इस सिलाई पे ले लेंगे। अब हमारे दोनों साइड पे इक्कीस इक्कीस फंदे हैं, दोनों साइड पे इक्कीस इक्कीस फंदे हैं। अब क्या करेंगे, इन दोनों को हमने घटाना है। तो कैसे, एक फंदा इधर से लेंगे उल्टा करके, एक फंदा इधर से लेंगे, उल्टा बनाएंगे, निकाल देंगे, फिर पीछे वाला फंदा ऊपर से ड्रॉप कर देंगे, फिर एक फंदा इधर से लेंगे, एक फंदा इधर से लेंगे, दोनों को एक साथ बनाएंगे, पीछे वाला फंदा ऊपर से ड्रॉप कर देंगे। ऐसे ही करते जाना, पूरे फंदे ऐसे ही घटाने हैं हमें। दोनों तरफ से एक एक फंदा लेके उल्टा बनाना है, फिर पीछे वाला फंदा ऊपर से ड्रॉप कर देना, उल्टा बनाएंगे, इसे ऊपर से ड्रॉप कर देंगे। ऐसे ही पूरे फंदे घटाने हैं हमें। ये देखिए, ऐसे ही फंदे लास्ट तक हम पूरे घटा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पूरे फंदे घटा दिए। अब यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ से निकाल देंगे हम। ये देखिए, यहाँ से हमारी एड़ी बन गई। ये देखिए, पट्टी के साथ पट्टी को जॉइंट कर दिया। अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ से वाइट कलर से इसकी आउटलाइन बनाएंगे। ये देखिए, क्रोशिए से, क्रोशिए से इसकी आउटलाइन बनाएंगे। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से वाइट कलर से बनाएंगे इसका आउटलाइन। यहाँ से निकालेंगे एक चेन, फिर यहाँ पे जो धागा कट किया था उसे भी साथ लेके चलेंगे ताकि बीच में ही हम इसे फिक्स कर दें। ऐसे पकड़ लेंगे दोनों धागों को और साथ में ही ऐसे लेके चलेंगे। हर चेन में हमें अब सिंगल क्रोशिया बनाते हुए पूरा आउटलाइन, पूरा राउंड कंप्लीट करना है। इन धागों को साथ लेके चलेंगे, बीच में यहाँ तक आएंगे। हर एक चेन में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाते जाना है। कोई भी चेन स्किप मत करना फ्रेंड्स, हर चेन में ऐसे ही बनाते जाना।
चेन बिल्कुल साफ, इसीलिए मैं आपको बोल रही थी कि पहला फंदा हमें उल्टा की तरह निकालना है, फिर धागा आगे करके सीधे बनाने, क्योंकि यहाँ पे चेन आएगी। चेन आएगी तो हमारा देखने में भी सुंदर लगेगा, और जब हम इसके ऊपर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे वो भी बिल्कुल आसानी से बनता जा रहा है, क्योंकि हर चेन साफ नज़र आ रही है। तो फ्रेंड्स, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है आपको पॉइंट टू पॉइंट बताने की। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे सिखाने का तरीका अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपके लिए नई से नई वीडियो लाने की कोशिश करती हूँ, नए से नए डिज़ाइन लाने की कोशिश करती हूँ और आपको पूरा डिटेल में बताती हूँ कैसे बनाना है इसे, पूरा डिटेल में। ये देखिए यहाँ तक आ गए। अब यहाँ पे, यहाँ पे हमने जो बॉर्डर बनाया था वहाँ पे भी ऐसे ही आउटलाइन करनी है। एक एक चेन पकड़ते जाना है और आउटलाइन को ऐसे बनाते जाना सिंगल क्रोशिया से। एक एक चेन को पकड़ेंगे आपको बिल्कुल आसानी से बनता जाएगा। ये देखिए ऐसे ही बनाते हुए पूरा राउंड यहाँ तक पहले कंप्लीट कर लेते हैं। फ्रेंड जब इसके कॉर्नर में आप बनाएंगे, ये देखिए इधर से हमने बना लिया, फिर एक चेन बनाएंगे, फिर इसी चेन में फिर से बनाएंगे। ये कॉर्नर है इसका, बॉर्डर का कॉर्नर है। फिर आगे एक एक चेन में वैसे ही निकालते जाना है। आपने कॉर्नर में ऐसे बनाना है, ये देखिए कॉर्नर में दोनों साइड पे ऐसे बनाना है। तो पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स लास्ट तक बना लिया। यहाँ पे स्लिप स्टिच से इसे अटैच करेंगे। ये देखिए कट कर देंगे इस धागे को। आपने पीछे यहाँ पे पूरे राउंड में फिक्स कर देना है इसे अच्छी तरह से, ताकि देखने में सुंदर लगे। ये देखिए, ये देखिए यहाँ इसका पंजा, फ्रंट आउटलाइन भी कितनी सुंदर लग रही है फ्रेंड्स। और ये देखिए सोल। फ्रेंड्स मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आपको अच्छे से अच्छे तरीके से बताने की। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे सिखाने का तरीका अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for your time. आगे मिलेंगे हम नई वीडियो के साथ।